हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आप सब बढ़िया होंगे बेटा। लास्ट लेक्चर के अंदर अपन ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक स्टार्ट किया था, जेनेटिक्स। ठीक है, हमने कुछ इंट्रोडक्शन पोर्शन देखा भी था और हमने कुछ टर्मिनोलॉजीज देखे थे, क्या होता है जेनेटिक्स, ऐसा कुछ हमने देखा था। Genetics is the branch of science in which we deals about heredity and variation. तो उसके अंदर हमने देखा था कि कैसे हम अपने पेरेंट्स से सिमिलर हैं, कैसे हम उनके जैसे दिखाई देते हैं। इसका रीज़न था हेरिडिटी। एंड हेरिडिटी क्या था ये आप अच्छे से जानते हैं क्योंकि हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। Transmission of characters from one generation to next generation is called heredity. एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन के अंदर कैरेक्टर्स का ट्रांसमिट होना क्या कहलाता है? हेरिडिटी कहलाता है। तो कैरेक्टर्स ट्रांसमिट हुए एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, किसके हुए? फादर के हुए, प्रोजेनी में गए, तो क्या हुआ? उसके सिमिलर ही दिखेगा ना भाई, उसके सिमिलर ही तो दिखेगा। रीजन कौन है? क्या हवा में गए? Sexual reproduction. Sexual reproduction के अंदर क्या हुआ भाई? गैमेट्स बनते हैं, गैमेट्स के थ्रू गए। गैमेट्स में कौन होते हैं? क्रोमोसोम्स होते हैं। क्रोमोसोम्स में कौन होते हैं? जीन्स होते हैं। और वो दोनों के दोनों जीन्स मदर और फादर से आए, तो दोनों पेरेंट के कैरेक्टर ही तो प्रोजेनी के अंदर ट्रांसमिट हुए, लेकिन एग्जैक्ट नहीं होते हैं, बिल्कुल नहीं होते हैं बेटा। सारे के सारे जो कैरेक्टर्स होते हैं वो नहीं होते हैं बिल्कुल कि एकदम हूबहू अपने मम्मी पापा की तरह दिखाई दे रहा है, ऐसा नहीं होता है। रीजन बिहाइंड दिस वेरिएशन हमने लास्ट लेक्चर में बहुत अच्छे से डिस्कस किया था। वेरिएशंस, वेरिएशंस का रीजन आप अच्छे से जानते हैं अगर आपने क्लास इलेवन के अंदर सेल बायोलॉजी के अंदर मियोसिस पढ़ा है। Recombination, crossing over takes place in the pachytene stage of prophase of meiosis first. Meiosis first के अंदर क्रॉसिंग ओवर की वजह से क्या आते हैं बेटा? चेंजेस आते हैं, वेरिएशंस आते हैं, ये भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है बेटा, ये सारी चीज़ें हम आगे और भी डिस्कस करेंगे। तो ये सारे चेंजेस आए, कितने तरह के, कैसे कैसे चेंजेस आते हैं, कंटिन्यूअस, डिसकंटिन्यूअस, कुछ रेयर चेंजेस होते हैं जो म्यूटेशन की वजह से आते हैं, सोमेटिक चेंजेस होते हैं जो इनहेरिटेबल होते हैं, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में नहीं जाते। जैसे कि मैंने बोला था एक चूहे की मैंने पूंछ कट कर दी तो ऐसा नहीं है कि उसकी आने वाली प्रोजेनी के अंदर भी उसका टेल कटा हुआ आएगा। ये सारी चीज़ें अपने डिस्कस की थी, काफ़ी टर्मिनोलॉजीज हमने डिस्कस की थी, वो हमारे यहाँ पे बेटा यूज आएंगी आगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए अपन स्टार्ट करते हैं। एक लाइन मैंने स्टार्ट करते ही लिखी थी कि फादर ऑफ जेनेटिक्स कौन थे? ग्रिगर John Mendel, John Mendel was father of genetics, was father of genetics, father of genetics. Gregor John Mendel is father of genetics. Okay, कौन है father of genetics? Gregor John Mendel is the father of genetics. अरे भाई, जेनेटिक्स के पिता जनक इनको माना गया है, फादर माना गया है, तो इनके बारे में हमें जानना जरूरी है कौन थे मेंडल, ठीक है, कब इनका जन्म हुआ। So he was born on, he was born on twenty second July, twenty second July 1822 को बेटा इनका जन्म हुआ। और जन्म से ही जैसे थोड़े बड़े हुए इनका पूजा पाठ में काफ़ी इंटरेस्ट था, ठीक है। कहाँ के रहने वाले थे ये तो अपन ने डिस्कस नहीं किया। Austria country, in Austria, Austria के रहने वाले थे, हेजेंडवार्फ स्टेट, सिलीसियन विलेज, बुरान सिटी, ठीक है बेटा। इतना क्यों जानना है हमें, बुरान सिटी थोड़ा ध्यान रखना, और हमें इनके घर नहीं जाना है वैसे, ठीक है बेटा, है भी नहीं वैसे ये अभी तो, ठीक है। तो अब अपन बात करते हैं कि यहाँ इनका जन्म हुआ। जन्म होने के बाद से ही इनका पूजा पाठ के अंदर थोड़ा इंटरेस्ट था, काफ़ी जो थे भगवान से इनका थोड़ा वास्ता था। तो इन्होंने क्या किया, ही joined monastery as a priest, he was priest, he was priest in monastery, monastery in 1848, 1848 के अंदर इन्होंने as a priest monastery join किया। अब बेटा इनका मन नहीं लगा, ठीक है, थोड़े दिन इनका हुआ कि यार थोड़ा मुझे पढ़ना चाहिए। Then in 1851, in 1851, in 1851 he was joined, he was joined Vienna University, Vienna University, University for study of natural science and mathematics, natural science and mathematics, natural science and mathematics.
ठीक है बेटा, इन्होंने वियना यूनिवर्सिटी ज्वाइन किया for study of natural science and mathematics. पढ़ाई में इनका मन नहीं लगा, ये वापस से ही came back to the monastery again as a monk. He was came back at monastery as a monk, as monk. ठीक है, मॉन्क के मॉन्क बन गए, मोनेस्ट्री आ गए वापस से लौट कर। ठीक है बेटा, फिर इनका मन नहीं लगा काफ़ी, यहाँ वापस इन्होंने मोनेस्ट्री आ गए। 14 इयर्स तक इन्होंने काफ़ी बच्चों को पढ़ाया लिखाया, वहीं पे ये पादरी थे, भगवान की पूजा पाठ करते थे और वहाँ पे कुछ बच्चे थे उन्हें ये पढ़ाते थे, टीचर थे। ठीक है, अचानक से इनका मन हुआ कि वहाँ पे जो चर्च था, जो चर्च था उसके अंदर क्या था, पास में एक गार्डन था और गार्डन के अंदर पी प्लांट्स थे। इन्होंने बहुत सारे पी प्लांट्स देखे। तो बेटा इन्होंने क्या किया, he worked on pea plant, he worked on pea plant, pea plant या अपन गार्डन पी भी जिसे हम बोलते हैं, worked on garden pea, garden pea, okay. और इसका बोटेनिकल नेम क्या है बेटा, Pisum sativum, Pisum sativum, Pisum sativum garden pea को हम बोलते हैं। 1856 से, 1856 से बेटा 1863 तक इन्होंने वर्क किया। कितने इयर्स हो गए, 7 इयर्स। 7 इयर्स तक इन्होंने बेटा काम किया किसके ऊपर, 1856 से 1863 तक इन्होंने वर्क किया गार्डन पी के ऊपर। 3 साल तक इन्होंने वर्क किया। इन्होंने देखे काफ़ी सारे, अ, जो मटर के प्लांट्स थे उनके बीच में इन्होंने सेल्फिंग करवाई और उनसे इन्हें प्योर लाइंस मिले। अब क्या होते हैं प्योर लाइंस, क्या होती है सेल्फिंग? सेल्फिंग आप सब लोग अच्छे से जानते हैं, इस पॉइंट को अपन काफ़ी अच्छे से हम डिस्कस करने वाले हैं। अभी मेंडल के बारे में हम जान रहे हैं कि इन्होंने सेल्फिंग करवाई का सेल्फिंग चलो मैं बता ही देता हूँ कि एक ही जो, अ, मटर का जो प्लांट है वो एक बाइसेक्सुअल प्लांट है और ये उसके साथ में क्या करवाते गए, सेल्फिंग करवाते गए। और सेल्फिंग करवाने से यानी सेल्फ पोलिनेशन, सेल्फिंग खत्म, दो प्लांट्स के बीच में नहीं, एक ही फ्लावर और एक ही फ्लावर में दोनों जो सेक्स पार्ट्स हैं उनके बीच में उन्होंने सेल्फिंग करवाते गए और जिनसे इनको प्योर लाइंस मिली। प्योर लाइंस मतलब एक जैसे कैरेक्टर। अरे लास्ट जो हमारा चैप्टर था उसमें अपन ने बहुत अच्छे से पढ़ा है बेटा कि क्या होते हैं प्योर लाइंस, एक जैसे ही कैरेक्टर्स इनको मिलते गए, एक जैसे कैरेक्टर्स मिलते गए। हेटेरोजाइगस जो कंडीशन है वो क्या होती गई, कम होती गई। यानी इन्होंने प्योर लाइंस ऑब्टेन करी, इस पे अपन अच्छे से डिस्कशन करेंगे, ठीक है बेटा। फिर इन्होंने क्या किया, 3 इयर्स तक 1859 से लेकर 1863 तक, 1859 से लेकर 1863 तक, 1863 तक experiment on plant hybridization, plant hybridization, hybridization, plant hybridization किया, यानी प्लांट्स के बीच में क्रॉस पोलिनेशन करवाते गए, कैसे करवाया, सारी चीजें अपन डिस्कस करेंगे। 1866 के अंदर बेटा क्या हुआ, 1866 के अंदर इनका पेपर जो था वो पब्लिश हुआ, किस नाम से, एक्सपेरिमेंट ऑन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन से इनके क्या हुए, पेपर पब्लिश हुए। इनका जो पेपर था, इनका जो वर्क था, his work was published, his work was published in 1866, 1866 as title, as title experiment on plant hybridization, experiment on plant hybridization, plant hybridization नाम से इनके पेपर जो थे वो क्या हुए बेटा, पब्लिश हुए। इनके पेपर पब्लिश हुए कब, 1866 के अंदर इनके पेपर पब्लिश हुए। वहीं की कोई नेशनल हिस्ट्री नाम से कोई वो चलती थी नॉवल, जहाँ पे इनके पेपर पब्लिश हुए, ठीक है बेटा। वहीं की लोकल रिसर्च पेपर्स इनके लोकल लेवल पे ही, नेशनल लेवल पे इनके पेपर्स जो थे वो पब्लिश हुए एज ए किस नाम से, एक्सपेरिमेंट ऑन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन नाम से इनके पेपर बेटा पब्लिश्ड हुए 1866 के अंदर। मेंडल को जीते जी सक्सेस नहीं मिली, मेंडल को सक्सेस मिलती है, मेंडल का जो काम था लोग नहीं पहचान पाए, क्यों नहीं पहचान पाए, लेकिन मेंडल को सक्सेस मिली बेटा। अब देखो इन 1884, इन 1884 Mendel was died, Mendel was died, ठीक है, किस वजह से, due to kidney disease, due to kidney disease, kidney डिजीज, यानी ब्राइट डिजीज जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, ब्राइट डिजीज से इनकी क्या हो गई बेटा, 1884 के अंदर इनकी डेथ हो गई, 1884 के अंदर। ये क्या हुआ सर, 7 साल एक्सपेरिमेंट किए, कोई इसके काम को समझ नहीं पाया, ऐसा आखिर क्या हुआ? मेंडल फादर ऑफ जेनेटिक्स, जन्म हुआ twenty second Juलाई 1822, Austria country. He was priest in monastery 1848, 1851 के अंदर इन्होंने ज्वाइन किया Vienna university for study of natural science and mathematics. पढ़ाई लिखाई की, मन नहीं लगा, वापस, वापस बेटा मोनेस्ट्री आए, वहाँ पे मॉन्क बने, वहाँ पे बच्चों को पढ़ाते थे। साइड में चर्च के पास में, चर्च के अंदर ही एक गार्डन था, गार्डन के अंदर इनको मटर के प्लांट दिखाई दिए और इन्होंने उस मटर प्लांट के ऊपर एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट कर दिए। इन्हें मजा आने लगा कि यार क्या है ये, कोई छोटे हैं कोई बड़े हैं। तो इन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट्स किए, 7 इयर्स तक इन्होंने एक्सपेरिमेंट किए। स्टार्टिंग में इन्होंने सेल्फिंग करवाई, सेल्फिंग से इन्हें प्योर लाइंस मिले, प्योर लाइंस मिले, प्योर लाइंस यानी एक जैसे कैरेक्टर डोमिनेंट टोल है तो टोल है, मतलब जो प्लांट मिला उसी का उसी के साथ में, उसी का उसी के साथ में, उसी का उसी के साथ में जो प्रोजेनी मिल रही है, यानी दूसरा कोई एंटर नहीं होने दिया इन्होंने, आपस में ही सेल्फिंग करवाई उनकी, ठीक है। अब ये सेल्फिंग क्या होती है, सारी चीजें अपन बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। 3 इयर्स तक इन्होंने एक्सपेरिमेंट किए, हाइब्रिडाइजेशन, प्लांट, अ, हाइब्रिडाइजेशन के ऊपर इन्होंने एक्सपेरिमेंट किए, यानी दो प्लांट्स के बीच में हाइब्रिड बनाना, यानी दो डिफरेंट प्लांट्स के बीच में इन्होंने क्रॉस करवा के प्लांट हाइब्रिडाइजेशन पे एक्सपेरिमेंट किए। 1866 के अंदर इनकी बुक कोई पेपर पब्लिश हुए, एक्सपेरिमेंट ऑन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन नाम से कुछ पेपर पब्लिश हुए। 1884 के अंदर बेटा मेंडल की डेथ हो गई। पूरी जिंदगी बंदे ने काम किया, बहुत ज़्यादा मेहनत की, लेकिन इन्हें सक्सेस नहीं मिली क्योंकि लोग इनकी अप्रोच को समझ नहीं पाए। क्या नहीं कर पाए लोग, इनकी जो अप्रोच थी मैथमेटिकल अप्रोच इन्होंने यूज की उसको समझ नहीं पाए। लेकिन बेटा ऐसा कतई नहीं हुआ कि मेंडल, तो सर फिर आज मेंडल को क्यों पढ़ रहे हैं, आज मेंडल को हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि बेटा उसके बाद में सन इन ईयर 1900, 1900 के अंदर कुछ साइंटिस्ट थे तीन अलग-अलग जगहों से जो ऐसा ही काम कर रहे थे, यही वर्क कर रहे थे, हाइब्रिडाइजेशन पे इन पे वर्क कर रहे थे। और उन तीनों साइंटिस्ट ने मेंडल के वर्क को रीडिस्कवर किया और मेंडल को सक्सेस मिली। कौन वो तीन साइंटिस्ट थे, कैसे इन्होंने किया? अब अपन बेटा बहुत सारे हमारे माइंड के अंदर क्वेरीज हैं, बहुत सारे हमारे माइंड में क्वेश्चंस हैं। Why he selected the pea plant, what is the reasons of Mendel success, why he was unsuccessful, मतलब अपने जिंदा रहते वो सक्सेस क्यों नहीं हुआ। तो ये सारे रीजन अपन वन बाय वन देखने वाले हैं। सबसे पहले अपन देखेंगे कि मेंडल ने पी प्लांट को चूज क्यों किया।
देन उसके बाद में अपन आगे डिस्कस करेंगे, इन्हें नोट डाउन कीजिए आप। हाँ बच्चों, अभी मेंडल के बारे में अपन ने डिस्कस किया था कि मेंडल ने क्या था, मेंडल कब उसका बर्थ हुआ, कौन किस पे उस, क्यों उसको अपन फादर ऑफ जेनेटिक्स बोलते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं बेटा, कितना काम किया उसने जेनेटिक्स के लिए, तो बहुत सारी अपन ने चीज़ें देखी, उसके बर्थ से लेकर उसके डेथ तक की स्टोरी अपन ने अभी डिस्कस की थी। ठीक है बेटा, अब उसी इंट्रोडक्शन के अंदर अपन ने ये भी डिस्कस कर चुके कि मेंडल ने वर्क किस पे किया। Mendel work on, Mendel work on Pisum sativum यानी गार्डन पी, गार्डन पी यानी बेटा क्या, Pisum sativum, Pisum sativum, garden pea के ऊपर उसने वर्क किया। तो आपके माइंड में क्वेश्चन आना चाहिए, sir why he choose the garden pea, why, इस वाई का रीजन ही हमें देखना है। क्यों बेटा उसने गार्डन पी ही चूज किया, क्यों उसने पीपल का पेड़ या फिर कोई मैंगो ट्री उसने क्यों चूज नहीं किया? अरे भाई बेटा, अगर वो मैंगो ट्री या फिर पीपल का पेड़ चूज करता तो उसकी वर्षों निकल जाते, उसकी पीढ़ियां चली जाती, लेकिन वो कभी भी उसको रिजल्ट्स नहीं मिलते और आज मेंडल इतना फेमस नहीं हो पाता। क्यों? अरे तो इसका रीज़न आपको दिखाई दे रहा है बेटा, उसको रिजल्ट्स नहीं मिलते। तो ऐसा मत सोचना कि गार्डन के अंदर थे नहीं वो पेड़, वो और भी पेड़ थे, माना कि वहाँ पे मटर के प्लांट थे, लेकिन और भी प्लांट्स वहाँ पे अवेलेबल थे, लेकिन मटर को ही उसने क्यों चूज़ किया, उसके पीछे बहुत सारे रीज़न हैं। तो देखते हैं अपन one by one. Pea plant is a, pea plant is herbaceous, herbaceous and herbaceous and annual plant, annual plant, annual plant जल्दी जल्दी रिजल्ट देने वाला, एनुअल, बाइनियल, पेरेनियल, थ्री टाइप्स के आपने प्लांट्स के बारे में पढ़ा होगा। एनुअल प्लांट जो एक ही साल के अंदर हमें रिजल्ट्स मिल जाएं उसके, तो जल्दी जल्दी वो रिजल्ट्स प्रोड्यूस करता है, अपनी साइकिल जल्दी प्रोड्यू-, अ, जल्दी जल्दी रेगुलेट करता है। शॉर्ट लाइफ साइकिल होती है, अरे हम बोल सकते हैं शॉर्ट लाइफ साइकिल, ये भी रीजन है इसका। तो इसको अपन एनुअल प्लांट से आप क्या समझोगे, शॉर्ट लाइफ साइकिल। ओके, ये भी बेटा एक रीजन है शॉर्ट लाइफ साइकिल। सिर्फ सर इसी वजह से कि उसकी शॉर्ट लाइफ साइकिल है, क्या ऐसे प्लांट नहीं थे और क्या और एनुअल प्लांट नहीं थे? क्यों वो वीट, बाजरा, बार्ले क्यों नहीं चूज किया? Why he selected the pea plant for his experiment?
और भी बहुत सारे रीजन थे, जैसे कि pea plant is a bisexual, it is a bisexual plant, it is a bisexual, bisexual plant, bisexual plant यानी दोनों मेल एंड फीमेल एक ही फ्लावर यानी एक ही प्लांट के ऊपर male and female flowers present थे, बाइसेक्सुअल प्लांट था, दोनों तरह के सेक्स ऑर्गन्स एक ही प्लांट के ऊपर एक ही फ्लावर के अंदर प्रेजेंट थे। क्लिस्टोगैमस टाइप्स के फ्लावर्स होते हैं। Okay, so self pollination is possible, so self pollination is possible, self pollination is possible. अब सेल्फ पोलिनेशन से हमें क्या मिलेगा? सेल्फ पोलिनेशन से बेटा हमें क्या मिलेंगे? Pure lines. अरे ये प्योर लाइंस बहुत नाम आ रहा है बेटा। प्योर लाइंस यानी सेम ही जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन के मिलेंगे, एक ही का एक ही के साथ करा रहे हैं तो एक ही जैसा जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन के हमें प्लांट्स जो उनकी प्रोजेनीज हैं वो हमें देखने को मिलेंगी, इसलिए वो सेल्फ पोलिनेशन उसमें इजीली पॉसिबल था बाइसेक्सुअल होने की वजह से। तो क्या क्रॉस पोलिनेशन पॉसिबल नहीं था? Yes, cross pollination is possible, but artificial cross pollination. What is the artificial cross pollination? Artificial, अरे भाई दोनों ही एक फ्लावर के ऊपर दोनों मेल एंड फीमेल प्रेजेंट है, अब उसमें कुछ चेंज करना पड़ेगा, वही है आर्टिफिशियल क्रॉस पोलिनेशन। तो क्या मेथड्स थे लास्ट चैप्टर में अपन ने डिस्कस किए थे बेटा, bagging and emasculation, emasculation and bagging. What is the emasculation? Scissor उठाओ, कट करो, किसको? स्टेमन को, इनिशियल स्टेज के अंदर। देन वो अपने आप को पोलिनेट नहीं कर पाएगा वो फ्लावर। देन आप जो डिजायर्ड फ्लावर से जहां से आप पोलेंस डाल के उसे पोलिनेट करवा सकते हैं। So artificial cross pollination is possible. तो बेटा ऐसे में क्या था कि आर्टिफिशियल क्रॉस पोलिनेशन पॉसिबल था, artificial cross pollination, cross pollination is possible, artificial cross pollination is possible by emasculation, emasculation, okay, emasculation के through artificial cross pollination possible था बेटा, ठीक है, ताकि हम डिजायर्ड कैरेक्टर्स आपस में उनकी आर्टिफिशियल क्रॉस पोलिनेशन से हमें क्या मिलेगा, उनके बीच में हाइब्रिडाइजेशन करवा सकते हैं, दो डिफरेंट कैरेक्टर्स के बीच में क्रॉस करवा सकते हैं। जो हम आने इसके बाद में जो मेंडल ने जो करवाए हैं क्रॉसेस, तो वो सब इसी वजह से तो हुए हैं। एक बाइसेक्सुअल प्लांट था, लेकिन उसने क्या करवाया, आर्टिफिशियल क्रॉस पोलिनेशन होने की वजह से हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट्स किए उसने। अभी अपन ने लास्ट ही अभी मेंडल के बारे में पढ़ रहे थे तो अपन ने देखा था ना कि experiment on experiment on plant hybridization से उसके पेपर भी पब्लिश हुए थे, तो वो इसी वजह से पॉसिबल थे।
तो बेटा नेक्स्ट अपन बात करते हैं, सर ये इतने रीजन सफिशिएंट हैं, तो ये सब चीजें तो औरों में भी हो सकती थी, कोई और बाइसेक्सुअल प्लांट चूज कर लेते और हमें उसमें भी, अ, कोई दूसरा बाइसेक्सुअल एनुअल प्लांट हम चूज कर सकते थे जिसकी शॉर्ट लाइफ साइकिल हो। पर बेटा सबसे इंपॉर्टेंट जो और प्लांट्स के अंदर पॉसिबल नहीं था, ये सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है। Various types of contrasting traits are pos-, present in pea plant. Various types of, types of contrasting traits are possible in pea plant, in pea plant. तो ये बात हमें बेटा ध्यान में रखनी है, ओके। तो ये चीज हमें ध्यान में रखनी है। Artificial various types of contrasting traits are possible in pea plants. कितने टाइप के वेरियस टाइप्स में कितने टाइप्स के बेटा, अप्रोक्स कितने, 7 टाइप्स, ओके। और इनके ट्रेट्स कितने हो गए टोटल, वेराइटीज कितनी मिलेंगी, 14, जो हम अभी देखने वाले हैं बेटा, इनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। ये बहुत सारे रीजन थे, ऐसे ही उसने पी प्लांट चूज नहीं किया, वरना वो पीपल पे भी कर सकता था, बनियान मैंगो पे भी कर सकता था, लेकिन उसे पता था कुछ आना जाना नहीं है, फालतू का टाइम खराब होगा। लेकिन बेचारे को मिला नहीं उसी वक्त, सक्सेस उसको लेट मिली। तो चलो बेटा अब अपन आगे जो डिस्कस करेंगे वो करेंगे कितने टाइप के जो इसके कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स हैं, 7 कैरेक्टर्स के बारे में, कौन-कौन से कैरेक्टर्स थे और कौन-कौन से उनके ट्रेट्स या वेराइटीज जो हमें देखने को मिली। 7 कैरेक्टर्स 14 वेराइटीज हमें देखने को मिली, तो वो अपन देखते हैं। प्लीज नोट डाउन दिस। हाँ बच्चों, कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स कौन-कौन से थे, कौन-कौन से कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स थे, 7 टाइप्स ऑफ कैरेक्टर्स थे। सबसे पहले अपन बेटा बात करते हैं प्लांट हाइट की। चलो देखते हैं कौन-कौन से हैं। प्लांट हाइट ये एक कैरेक्टर है, ठीक है। प्लांट हाइट टोटल कैरेक्टर कितने थे, 7 थे। कितने थे, 7 थे। प्लांट हाइट का कैरेक्टर है, वो क्या हो सकता है बेटा, इट मे बी टॉल और या वो ड्वार्फ भी हो सकता है, ड्वार्फ भी हो सकता है, ठीक है। Second one, second one is the flower position. Flower position, flower position की बात करते हैं, ठीक है बेटा। एक्सियल भी हो सकती है, टर्मिनल भी हो सकती है। नेक्स्ट, एक्सियल या टर्मिनल। थर्ड वन, Pod shape, pod shape. अरे ये पॉड शेप क्या है? अरे भाई फली की जो शेप है वो कैसी हो सकती है? इट मे बी इन्फ्लेटेड या कॉन्स्ट्रिक्टेड, कॉन्स्ट्रिक्टेड। अरे मतलब क्या है इनका, ये देखो ध्यान से देख लेना, एक्सियल यानी बिल्कुल यहाँ पे और एकदम टर्मिनल पोजीशन पे, फ्लावर पोजीशन, ठीक है। टॉल ड्वार्फ आप समझते हैं तो बड़ा या छोटा। इन्फ्लेटेड स्ट्रेट, एकदम हरी फली देखिए आपने मटर की, बिल्कुल एकदम ऐसे। कॉन्स्ट्रिक्टेड बिल्कुल झुरीदार, ठीक है, एकदम ऐसे हो जाएगी बिल्कुल जैसे सूखने के बाद में वो कैसी हो जाएगी, कॉन्स्ट्रिक्टेड हो जाएगी। पॉड शेप हो गया। अब नेक्स्ट बात अपन करते हैं flower colour. Fourth one is the flower colour, violet या वाइट या फिर वाइट, ठीक है बेटा। नेक्स्ट वन हम बात करने जा रहे हैं फिफ्थ, सीड शेप या सीड कलर। सीड के कलर की हम बात करने जा रहे हैं, ग्रीन या येलो, ग्रीन या येलो, ठीक है बेटा। Sixth one, sixth one is the pod colour, pod colour. अरे फली का कलर, जो उसकी मटर की फली होती है उसका कलर या तो येलो या फिर ग्रीन, या फिर green. Okay, and last one is the seven number, कौन सा होगा बेटा? सातवां नंबर पॉड कलर हो गया येलो या green. And last and final seed shape, जो सीड की शेप होगी वो कैसी होती है बेटा? या तो राउंड होगी या रिंकल्ड होगी, या तो कैसी होगी? राउंड एंड रिंकल्ड, रिंकल्ड। तो मेरे प्यारे बच्चे ये चीजें, ये सारे के सारे जो सेवन कैरेक्टर्स हैं, ये जो सारे के सारे यहाँ पे कैरेक्टर्स हैं, ये आपको ध्यान रखने हैं। ये सारे के सारे जो कैरेक्टर्स हैं ये ध्यान रखने हैं, और ये सारे के सारे जो ट्रेट्स हैं ये भी आपको याद रखने हैं। और बेटा ये सेवन कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स जो हैं ये कितने क्रोमोसोम्स पे हैं? ये टोटल कितने क्रोमोसोम्स पे प्रेजेंट हैं? फोर क्रोमोसोम्स पे प्रेजेंट है बेटा, फोर क्रोमोसोम्स पे प्रेजेंट है।
वन, फोर, फाइव और सेवन। कितने? वन, फोर, फाइव और सेवन। तो चार क्रोमोसोम्स के ऊपर ये चारों सारे कैरेक्टर प्रेजेंट हैं। ये सारे के सारे किस पे हैं बेटा? सेवन पे हैं, सॉरी फोर पे हैं, ये भी फोर पे है, ये भी फोर पे है, ये दोनों वन पे हैं और ये किस पे है? फाइव, और last one is the seven. तो इस तरीके से ये आपको सारा ध्यान में रखना है। अब देखो बहुत सारी चीजें हैं, ये कैरेक्टर्स हैं, कैरेक्टर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? जीन। और जीन मेरी, मैं एक बार ये फिर चीजें आपके दिमाग में बैठा देता हूं, ठीक है। क्रोमोसोम, जीन्स, जीन्स, क्रोमोसोम के ऊपर कौन प्रेजेंट है? Genes. What are the genes? Functional segment, यानी अपन ने बोला था इनहेरिटेबल यूनिट। इनहेरिटेबल मतलब एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जाना, ट्रांसफर होना, या अपन बोल सकते हैं डीएनए का फंक्शनल सेगमेंट। मैं बात को थोड़ा लेवल पे ले जाना चाह रहा हूं बेटा, बात को मैं थोड़ा लेवल पे ले जाऊंगा और ये चीजें मैं समझाऊंगा। Functional segment of DNA, functional segment of DNA that can transcribe और ट्रांसलेट, जो अपने आप को ट्रांसक्राइब कर सकता हो, यानी डीएनए का जो सेगमेंट है, फंक्शनल सेगमेंट, उसे हम क्या बोलते हैं? जीन बोलते हैं। Functional segment of DNA is called gene, एक तरीके से अपन बोल सकते हैं, जो ट्रांसक्राइब कर सकता हो और जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर होता हो। अब उसको हर एक जीन को, हर एक जीन के दो एलील्स होते हैं, और एलील्स क्या होते हैं? Different forms of a gene that control a particular trait या कैरेक्टर। और ट्रेट्स क्या हैं? ये कैरेक्टर है, ये क्या है? कैरेक्टर। कैरेक्टर है height, trait it may be tall, it may be dwarf. Actual position जो बताता है किसी भी ऑर्गेनिज्म या प्लांट के बारे में, वो क्या है बेटा? ट्रेट है, डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ कैरेक्टर। और हर एक कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? जीन। और genes are located on the chromosome. Gene को अपन हेरिटेबल यूनिट भी बोलते हैं, जो कि एक जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन के अंदर बेटा ट्रांसमिट होती है। तो यहां तक कि ये पिक्चर है, ये आपको क्लियर होनी चाहिए। इस बात को यहां तक अगर आपने बहुत ही क्लियरली लर्न कर लिया, देन आगे आने वाले टाइम में आपको, अ, जो भी लेक्चर्स आएंगे उनमें किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। एलील, जीन, ट्रेट, कैरेक्टर, इनके बारे में एकदम बेसिक से इंफॉर्मेशन आपको रहनी ही चाहिए। चीज़ों को और ऊपर लेवल पे अपन लेकर चलेंगे और अच्छे से समझते हुए चलेंगे बिल्कुल शार्पली। और क्वेश्चंस मैं आपको बता दूंगा, अपन साथ-साथ में क्वेश्चंस भी देखेंगे।
साथ साथ में अपन क्वेश्चंस भी यहाँ पे देखते हुए चलेंगे। तो आपको इसे नोट डाउन करना है और अपन फिर आगे स्टार्ट करते हैं वन बाय वन मेंडल के थोड़े सक्सेस के रीजन, और फिर बेटा अपन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेंडल ने कुछ प्रिंसिपल्स दिए थे, उनके बारे में अपन बात करेंगे कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू, ठीक है। तो आप इसे नोट डाउन कीजिए।